नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, manoj comics में crookbaand की इस शानदार comics को शुरू करते हैं जिसका नाम है crookbaand और bulldozer. तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसके शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं। आग की लपटों में घिरा खड़ा था बांड और सामने थी डीटी यानी डेथ टीम, जिसके सदस्य थे bulldozer, ड्रिलर, खपंचू जैसे दरिंदे। खचाखच भरा हुआ था विज्ञान भवन। कारण था भारत के मशहूर रसायन शास्त्री प्रोफेसर भट्टाचार्य का ये आविष्कार जिसका नाम था पारस। जी हाँ, यही नाम रखा है मैंने अपनी इस अद्भुत चमत्कारी मशीन का। आपकी ये पारस मशीन करती क्या है प्रोफेसर साहब? आप लोगों ने किस्से कहानियों में उस पारस पत्थर के बारे में तो पढ़ा ही होगा जो लोहे को सोना बना देता था। उसी पारस पत्थर को जेहन में रखकर मैंने अपनी इस मशीन पारस का निर्माण किया है। इस मशीन से निकली किरणें किसी भी लोहे की वस्तु को सोने में बदल डालेगी। सभी के मुंह खुले के खुले रह गए थे प्रोफेसर की बात सुनकर। What what it could be possible? इस दुनिया में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है my friend, आदमी चाहे तो कुछ भी कर सकता है। तब तो आपने दंत कथाओं को सच कर दिखाया है प्रोफेसर साहब। यस, और ये सब मैंने अपने देश की भलाई के लिए किया है ताकि एक दिन अपने देश का नाम भी विश्व के विकसित देशों में गिना जाए। प्रोफेसर भट्टाचार्य की पारस मशीन, जिस पर सिर्फ हैरान निगाहें ही नहीं बुरी निगाहें भी टिकी हुई थी। पारस मशीन मेरी होकर ही रहेगी, उसके और मेरे बीच कोई नहीं आ सकता, क्योंकि जो भी आएगा उसकी लाश बिछा दूंगा मैं। विज्ञान भवन की तरफ बढ़ते उसके कदम सुरक्षा गार्डों की कड़कती आवाज़ से ठिठक गए। ए नौटंकी बाज, अंदर कहाँ घुसे आ रहे हो? जवाब देने के स्थान पर उसने अपने हाथों में थमे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को संभाला। अभी पता चल जाएगा कि मैं कौन हूँ। अगले ही पल उसकी उंगलियां कीबोर्ड पर थिरकने लगी। अरे ये क्या, ये संगीत के साथ साथ क्या निकलने लगा गिटार से? शैतान, जानलेवा शैतान है ये, जो तुम्हारा कचुम्बर निकालेंगे। सचमुच शैतान ही तो थे वे जो तुरंत ही सक्रिय हो उठे। धड़ाक, बचाओ, आई। अपने साथियों की चीख सुनकर बहुत से गार्ड उधर ही भागे। हमारे साथियों के साथ कोई गड़बड़ हुई है, आओ। गार्ड्स भागे तो जरूर, लेकिन कुछ ना कर सके, क्योंकि कुछ तो संभाल लिया शैतानों ने और कुछ को गिटार से संगीत के साथ निकली इन सर्द किरणों ने। आए, ये क्या हुआ? हम सब बर्फ की सिलियों में कैद होकर रह गए। हाथ पांव जम गए हैं हमारे, हिल भी नहीं सकते हम। सभी गार्डों को बेबस कर वो बड़े इत्मीनान से अंदर घुसता चला गया। अंदर मौजूद हर शख्स को चौंका दिया उसकी घोषणा ने। मास्टरों, दोस्तों, मास्टरों नाम है मेरा। लोहे को सोने में बदलने वाले इस यंत्र को लेने आया हूँ मैं, और मुझे उम्मीद है कि आप में से कोई मेरा विरोध नहीं करेगा, क्योंकि ऐसा करने वाले को सिर्फ मौत मिलेगी। तुरंत ही सक्रिय हो उठे वहां तैनाती सीबीआई के खतरनाक जासूस। हमारे होते ऐसा हरगिज नहीं हो पाएगा। अगर तूने ऐसा करने की कोशिश भी की तो तेरे शरीर को छलनी बना देंगे हम। सॉरी दोस्तों, तुम्हारा कोई भी मंसूबा आज पूरा नहीं हो पाएगा। गिटार पर उंगलियां नाच उठी उसकी। तुरंत ही, अरे ये क्या है? शैतान है ये तो। गोली चलाओ वरना ये हमें मार डालेंगे। खासी कई रिवॉल्वरें हुई, कई फायर, लेकिन धाए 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 गोलियों से शैतानों को कुछ नहीं हुआ। ओह बच्चों, ये हमारी तरफ बढ़ रहे हैं। बचना तो चाहा उन्होंने, लेकिन शैतानों ने उन्हें बचने का मौका ही कहाँ दिया। नहीं, आई बचाओ। गाजर मूली की तरह चट करते जा रहे थे कमबख्त इंसानों को। आह बचाओ, हाय मेरा बच्चा। फैल गया था आतंक, मच गई थी भगदड़। बचाओ, भागो। यही तो चाहता था मास्टरों। <laughs> अब ये मशीन मेरी होगी। कुछ ही दिनों में मैं इसके बल पर सोने का ढेर लगा दूंगा। माफ करना भाई, तेरा यह सपना कभी पूरा नहीं होगा, क्योंकि तेरे इस सपने पर मिट्टी का तेल छिड़क कर आग लगाने आया है crookbaand the great, और साथ है मोटू भैया राजनगर वाला। मास्टरों को रोकना खेल नहीं है, जाकर गोली डंडा खेलो बच्चों। गोली डंडा तो हम ज़रूर खेलेंगे, लेकिन इस खेल में डंडा मेरी लात बनेगी और गोली बनेगा तुम्हारा सिर। धड़ाक। आह! मास्टरों को बाण से ऐसी कतई उम्मीद नहीं थी। तभी तो दूर जा गिरा था वो धड़ाम। लेकिन गिरने के साथ ही उसने बांड को उसके किए की सजा देने का उपाय कर दिया था। अब नहीं बचेगा तू मेरे शैतान, चीर फाड़ कर फेंक डालेंगे तुझे। धड़ाक। गिटार के स्वर के साथ निकले उन शैतानों ने जकड़ लिया crookbaand को। हर।
अरे ये क्या मुसीबत है भाई? बाण की खोपड़ी को अपने मुंह में दबाने के लिए बढ़ रहा था वो शैतान। तभी, रुक जाओ शैतान, तुम इसे अपना निवाला बाद में बनाना, पहले जरा मैं इससे अपने पर वार करने का हिसाब चुका लूं। क्रोध से भरा मास्टरो आगे बढ़ा। ठीक तभी, रुक जाइए भाई साहब, इस बेवकूफ़ ने आप जैसी महान हस्ती पर हाथ उठाकर सचमुच बहुत बड़ा पाप किया है, लेकिन इसे बच्चा समझकर माफ़ कर दीजिए, मैं आपके पांव पड़ता हूँ। मोटू तपाक से मास्टरों के पांव में गिर पड़ा। <laughs> मेरे पांव पड़ने से इसे माफ़ी नहीं मिलेगी, इसे तो मौत मिलकर ही रहेगी। माफ़ी मांग भी कौन रहा है साले, अपना तो प्लान था तुझे चारों खाने चित करने का। अरे धड़ाक, नीचे गिरते ही मास्टरों के हाथ से गिटार छूट गया। और इसके साथ ही आए कहाँ चले गए वे शैतान। खैर उन शैतानों को छोड़कर अब मुझे इस शैतान को देखना है जो मोटू का बाजा बजाने पर तुला हुआ है। लड़के समझ दे तू भी मरा अब। इस शैतान को ठिकाने लगाने के लिए इसका ये गिटार खूब काम आएगा। अरे मेरा गिटार, ये ले अपना गिटार। तड़ाक, आ, और ये ले इस गिटार का ब्याज। भड़ाक, आ, वाह बांड भैया, दे साले के एक और। क्यों प्यारे लाल, बांड the great के दो ही हाथों में हो गया बेहाल। आह, तेरी किस्मत खराब थी जो आज हम यहाँ होने वाली प्रदर्शनी को देखने आ पहुँचे। अब तू तिहाड़ जेल में बैठकर हमारे नाम की माला जपियो। मास्टरों को हरा समझकर बहुत बड़ी भूल की थी दोनों ने, जिसकी उन्हें सजा भुगतनी पड़ी। ऐसा कभी नहीं होगा। मास्टरों के हाथ में से निकली वो पतली तार बांड के हाथ में थमे गिटार से जा लिपटी और ला मेरा गिटार। अरे गिटार के हाथ में आते ही अब मैं तुझे जिंदा छोड़ने की भूल नहीं करूंगा। अरे ये क्या हुआ, गिटार का कंट्रोल पैनल काम क्यों नहीं कर रहा है? जब ये तेरी खोपड़ी पर बजा था तो इसके कंट्रोल पैनल का भी बाजा बज गया होगा। कंट्रोल पैनल में कोई गड़बड़ी आ गई है। अब इन शैतान के दानाओं से नहीं निपट सकता मैं, इसलिए अच्छा है कि यहाँ से भाग लिया जाए। ऐसे ही किसी समय के लिए ये अल्टरनेटिव पावर का स्विच कंट्रोल पैनल से अलग लगाया था मैंने। खट, स्विच दबा और मेरा भागना अपनी जीत मत समझ लेना। तुमने तुमने मेरे सपने को चौपट किया है, मैं तुम दोनों को चौपट कर डालूंगा।
दोनों मूर्खों की तरह पलक झपकाते एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। ये क्या हुआ बांड भैया? मुझे क्या पता, मैं तो खुद ही तेरे से पूछने वाला था। मैं बताता हूँ, वो ट्रांसमिट होकर गायब हो गया है यहाँ से। ओह, तुम दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद जो तुमने मेरी बरसों की मेहनत और देश की अमानत और देश की अमानत को मास्टरों से बचा लिया। इस बात को छोड़िए प्रोफेसर साहब, और ये बताइए कि ये मास्टरों था कौन? एक सनकी और दौलत का दीवाना वैज्ञानिक, मेरा ही सहपाठी था वो। हम दोनों ने साथ साथ ही एमएससी पास की थी, जहां मैंने अपनी शिक्षा से देश की सेवा करने का करने को अपना धर्म समझा, वहां उसने दौलत को अपना ईमान बनाया। ओह, लेकिन वो रहता कहाँ है इस बारे में कोई नहीं जानता। पिछली बार जेल से भागने के बाद एकदम से ही गायब हो गया था वो। वैसे एक बात उसके बारे में मैं तुम्हें बता दूं कि वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक आदमी है। अपने दिमाग के बल पर वो सैकड़ों विनाशकारी शक्तियों का निर्माण कर सकता है। उसने तुम्हें मारने की धमकी दी है, अतः तुम्हें उससे बचकर रहना होगा। फिक्र मत कीजिए प्रोफेसर साहब, अगर वो दोबारा मेरे सामने आ गया तो उसे मार मार कर दुमछल्ला बना दूंगा। और इस बार ये भी गारंटी है कि हम उसे भागने का मौका नहीं देंगे। फिर बांड और मोटू घर की तरफ चल दिए। इधर दूर कहीं crookbaand नाम है उस छोकरे का, जिसे खत्म करने की तैयारी में मैं आज से ही जुट जाना है मुझे। तड़ाक। अगले दिन मैं तेरी मौसी के घर जा रही हूँ, अगर पीछे से तुम दोनों ने कोई शरारत की तो ठीक नहीं होगा। ठीक है मम्मी, हम कुछ नहीं करेंगे। crookbaand की मम्मी घर से बाहर निकल गई। और तब हुर्रे! आए, ये तुम्हें क्या हुआ बांड भैया, काले कुत्ते ने काट लिया क्या? ओए घोंचू, पापा थाने चले गए हैं, मम्मी मौसी के यहाँ चली गई है। अब अपनी अपनी पूरी तो छूट हो गई है। काहे की छूट? अपने उस प्रयोग को करने की छूट जिसे पूरा करने के लिए कई दिन से मौके तलाश रहा हूँ मैं। यानी कि तुम अब अपने उस घटिया प्रयोग में माथापच्ची करोगे? बिल्कुल। तो ठीक है, तुम करो माथापच्ची, मैं चला अपने एक दोस्त के साथ फिल्म देखने। आए, ये भी गया, चलो ये भी अच्छा हुआ, अब मैं तसल्ली से अपना प्रयोग पूरा कर सकूंगा। अपनी प्रयोगशाला में crookbaand, बस थोड़ा ही काम रह गया है इस गन में, फिर इस गन के सहारे मैं किसी को भी किसी किसी से भी मुकाबला कर सकता हूँ, क्योंकि इस विशेष गन की विशेषता ये, इस गन की विशेषता किसी को बताकर मैं इसका सीक्रेट नहीं खोलना चाहता। <laughs> अचानक बांड चौंक पड़ा। घर्र, अरे ये क्या हो रहा है? अभी वो हैरान ही था कि भड़ाक, अरे ये क्या मुसीबत है? मुसीबत नहीं, मेरा नाम है हेलमेट और मुझे कहते हैं ड्रिलर।
हेलमेट ड्रिलर, यहाँ किस लिए आए हो भाई? तुझे जहन्नुम में पहुंचाने। जहन्नुम? हाँ, और तुझे जहन्नुम पहुंचाने का श्रेय मिलेगा ड्रिलर को। खतरा, संभल प्यारे बांड। तेजी से बचा crookbaand. इस तरह कब तक बचेगा तू ड्रिलर के हाथ से? आप सही कह रहे हैं भाई साहब, सचमुच मुझे बचने के लिए कुछ और करना होगा। जैसे ऐसे बचूं मैं आपके ड्रिलिंग मशीन से और ऐसे पकड़ूं आपको और नीचे लेटकर ऐसे आपको पीछे फेंक दूं। बांड ने ड्रिलर को अपनी लात से उठाकर पीछे फेंक दिया। तड़ाक! ओह! फर्श में घुसती चली गई उसके ड्रिलिंग मशीन की नीडल और इसके साथ ही फट गई मशीन, जिसके टुकड़े ने उसके शरीर में धंसकर उसका बंटाधार कर दिया। भड़ाक! आ! क्या हुआ भाई साहब, आप तो लंबलेट हो गए, जबकि मैंने तो आपसे बहुत कुछ सीखना है। प्लीज़ उठिए ना। इसके उठने की चिंता मत कर, क्योंकि तुझे जहन्नुम पहुंचाने का काम हेलमेट इससे भी ज़्यादा अच्छी तरह से कर लेगा। मेरी एक ही टक्कर तुझे सीधा जहन्नुम का रास्ता दिखाएगी। अरे अरे, ये क्या कर रहे हो भाई साहब? कुछ तो ख्याल करिए इस, कुछ तो ख्याल कीजिए इस गरीब का। भड़ाक! आपने तो घर का कबाड़ा कर दिया। मेरे बापू ने देख लिया तो मेरे साथ साथ आपकी भी खाट खड़ी और बिस्तर गोल कर देंगे। ऐसी नौबत ही नहीं आएगी, क्योंकि उससे पहले ही तो ऊपर पहुंच चुका होगा। इससे बचने का कोई तो उपाय ही नहीं सूझ रहा है प्यारे। इससे बचने का कोई उपाय ही नहीं सूझ रहा है प्यारे बांड। इसलिए अब तो एक ही तरीका है, भड़ाक। भाग ले यहाँ से दुम दबा के। भाग कर कहाँ जाएगा, छोड़ूंगा नहीं तुझे। हेलमेट crookbaand के पीछे भाग लिया। ये तो पागल सांड की तरह मेरे पीछे भागा आ रहा है। अब क्या होगा? अचानक उसकी नज़र सुपर कार पर पड़ी। होगा, बहुत कुछ होगा। वो दौड़कर सुपर कार तक पहुंचा। प्यारे होल डोल, बचा मुझे, वरना आज नरकवासी हो जाएंगे आका तुम्हारे। ओके मास्टर। उधर हेलमेट अपने सिर को आगे किए तीर की तेजी से बढ़ा बाण की तरफ। इधर सुपर कार सुपर स्पीड से बढ़ी हेलमेट की तरफ, और जब दोनों टकराए तो भड़ाक, आई! परिणाम निकला ये। Thank you mister Holdall, तुमने इस सांड से मेरी जान बचा ली। Don't worry master. तभी इससे तो बच गया तू नालायक, लेकिन इंस्पेक्टर धमाका सिंह से कैसे बचेगा? आए बापू।
सारे घर का कबाड़ कर डाला, आज छोड़ूंगा नहीं तुझे। होल्डोल प्यारे, उस शैतान से तो तुमने बचा लिया, लेकिन बापू से कैसे बचाओगे? डोंट वरी मास्टर, इसका तरीका भी है अपने पास, और वो तरीका है ये। अबे ये क्या कर रहा है कमबख्त, मुझे ढंग से तो बैठ जाने दे। बैठ बाद में लेना मास्टर, कहीं आपके बैठने के चक्कर में मैं आपके बापू आपके बापूजी ने हमें घेर लिया तो आपके साथ साथ मेरा भी कबाड़ा बना देंगे। घर से काफ़ी दूर जाने के बाद बांड संभला। बापू से तो बच गए, अब नीचे चल कुछ खा पी ले, क्योंकि अब घर में घुसना तो मम्मी के आने के बाद ही होगा। वही बापू का गुस्सा ठंडा कर सकती है। सुपर कार नीचे उतरी और अभी एक पल भी नहीं बीता था कि तभी भड़ाक, आई ये कौन आ गया? bulldozer, तुझे और तेरी कार को अपने bulldozer बाइक के नीचे कुचलने आया हूं मैं, और इस काम को मैं चुटकियों में अंजाम दे दूंगा। सुपर कार और बांड को कुचलने बढ़ा bulldozer. आज गए काम से। लेकिन वाह प्यारे होल्डोल, क्या बचाया है। तभी bulldozer भी हवा में उड़ने लगा। तुझे ये देखकर हैरानी होगी कि मेरी bulldozer बाइक भी हवा में उड़ सकती है। ये तो अपना भी उस्ताद लगता है प्यारे होल्डोल, इसलिए ऐसा सबक सिखा दो कि अगले सात जन्म में भी ये जहाँ भी पैदा हो अपना नाम सुनकर पैंट गीली कर ले। अभी लो मास्टर। दूसरे ही क्षण बख्तरबंद गाड़ी में बदलती चली गई सुपर कार, और फिर अब होगी जोरदार टक्कर। टक्कर सचमुच जोरदार थी, भड़ाक। लेकिन इस बार नुकसान bulldozer को ही हुआ। बचाओ, इतनी आसानी से नीचे नहीं गिर सकता तू। सुपर कार से निकले हाथ हाथों ने उसे तेजी से घुमाना शुरू कर दिया। आ! और फिर कुछ देर बाद घुमा चुकने के बाद अब तू कहाँ जाकर गिरेगा ये ना तो मैं जानता हूँ और ना होल्डेल। आई। फिर बांड सुपर कार को लेकर नीचे उतर आया। इधर मास्टरों अपने बाल नोच रहा था अपनी शिकस्त पर। एक अदने से छोकरे ने प्रोफेसर मास्टरों की तीन शक्तियों को खत्म कर डाला, तो क्या, तो क्या मैं ये समझ लूं कि मैं उसे मार नहीं सकता? नहीं, वो मर सकता है, और अब मुझे उसके लिए अपने सबसे घातक हथियार का इस्तेमाल करना होगा, और मेरा वो घातक हथियार है मेरा दिमाग। शाम को crookbaand डरते डरते घर पहुंचा। मम्मी घर आ गई हो तो अच्छा है, वरना आज खैर नहीं।
अंदर घुसते ही बांड चौंक पड़ा। अरे यहाँ तो कोई भी नहीं है, कहाँ चले गए सब? कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं? ठीक पहचाना तुमने, बहुत बड़ी गड़बड़ है और इस गड़बड़ का नाम है डीटी। अपने इस गन से मैं तुझे सदा के लिए बर्फ के पुतले में बदलने आया हूँ। ओह, ये तो हाथ मुंह धोकर मेरा बंटाधार करने पर उतारू है और जब तक इसकी गन इसके हाथ में है मैं इसके खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकता। इससे निपटने के लिए इसकी गन का कबाड़ा करना होगा और इसमें शायद ये चाकू कुछ मदद कर सके। इधर डीटी के हाथ में थमी गन का ट्रिगर दबा, उधर बांड ने अपने हाथ में थमा चाकू गन की तरफ उछाला और अगले ही क्षण बड़ाक, नहीं मुझे भागना चाहिए। ये ख्याल छोड़ दे बेटे डीटी, क्योंकि बांड the great तुझे कहीं नहीं जाने देगा। एक ही घुस्से में जमीन सूंघने को मजबूर हो गया डीटी। हमसे टकराने वाले बंदे का यही अंजाम होता है। तभी वहां एक आवाज़ गूंज उठी, तो सचमुच बहुत चालाक है crookbaand, लेकिन अब तुझे मेरे जाल में फंसना ही होगा। तुम्हारे लिए यही अच्छा है कि तुम अकेले ब्लैक फॉरेस्ट में बने खंडहर में पहुंच जाओ। अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारे मम्मी पापा के साथ साथ तुम्हारे दोस्त मोटू को भी खत्म कर डालूंगा। मम्मी पापा और मोटू? यस, इस समय वे मेरे कब्जे में हैं और उनकी जान तुम्हारे हाथ में है। <laughs> तेज ठहाके के साथ आवाज़ आनी बंद हो गई। तुरंत ही, मास्टरों बहुत खतरनाक और चालाक है, इसलिए मुझे भी बेहद चालाकी से काम करना होगा। कुछ ही देर बाद ब्लैक फॉरेस्ट में ब्लैक ब्लैक फॉरेस्ट में बने खंडहरों में मैं आ गया हूँ मास्टरों। अब मेरे मम्मी पापा और मोटू को छोड़ दो। इन्हें छोड़ूंगा तो ज़रूर, लेकिन इन्हें तेरी मौत का ऐसा मंजर दिखाऊंगा कि इनकी रूह तक कांप उठेगी और तेरी मौत बनेगा खपंचू। खपंचू? अगले ही क्षण खपंचू उछलकर आ खड़ा हुआ बांड के सामने। खपंचू तेरे शरीर को सैकड़ों टुकड़े में बांट देगा बच्चे। तुरंत ही है है तो ये बड़ा है तो ये सचमुच बड़ा खतरनाक, लेकिन मैं भी पूरी तैयारी करके आया हूँ। कड़ाक, और मेरी तैयारी है ये गन, जो इसके खुले मुंह पर ऐसी खुजली मचाएगी कि ये खुजाते खुजाते मर जाएगा। तुरंत ही खिच खिच, हाँ हो गई है शुरू खुजली, यही मौका है इसे आठों खाने चित करने का। बांड ने तुरंत तुरंत ही खपंचू के हथियार पर जड़ी एक लात। तेरी ये खपंची ही अब तेरा थोबड़ा बिगाड़ेगी। धड़ाक, भड़ाक से खपंचू का हथियार उसके मुंह से टकराया। भड़ाक, आ, और वो भैंसे की तरह टकराता वहीं ढेर हो गया।
मास्टरों की आंखों में खून उतर आया ये देखकर। मरने के लिए तैयार हो जा कमबख्त, तुझे मास्टरों अब अपने हाथों से मारेगा। अब तू मुझे नहीं मार सकता क्योंकि मैं सुपर कार के संचालक मिस्टर होल्डोल को पाँच मिनट बाद अंदर आने का आदेश देकर आया था और पाँच मिनट होने में अब आधा सेकंड बाकी है और इस आधे सेकंड के बाद जानता है क्या होगा? बाहर खड़ी मेरी सुपर कार स्टार्ट होगी और सुपर गति से भागती हुई खंडहर की दीवारों को तोड़ती हुई भड़ाक तुझसे आ टकराएगी और तू उछलकर भड़ाक मेरे कदमों में आ गिरेगा, धड़ाम आई। और फिर मैं जमाऊंगा तेरे थोबड़े पर एक गधा मार की दुलत्ती जो तुझे तेरी सात नानियां याद करा देगी। आई। अपनी कथा तो तूने सुना दी, अब मेरी सुन। मैं अपने हाथ में थमे इस रिमोट कंट्रोल का बटन दबाऊंगा, उसके साथ ही यहाँ खड़े सभी घातक रोबोट्स के सर्किट चालू हो जाएंगे और वे तुम सबका तिया पाचा करने आगे बढ़ेंगे। ओ, इसकी कहानी तो सचमुच मुझसे भी ज़्यादा खतरनाक है, लेकिन इसका हल अपने होल्डोल के पास है। दूसरे ही क्षण होल्डोल अटैक। ओके मास्टर, तुरंत ही स्यूं स्यूं कड़ाक। बांड भैया हमें बचाओ, वरना ये रोबोट हमें मार डालेगा। बांड उधर ही भागा। इन सबसे तो सुपर कार निपट लेगी, मैं उससे निपटता हूँ। इधर सुपर कार रोबोट से निपट रही थी। स्यूं। इधर बांड ने रोक लिए थे आगे बढ़ते इस रोबोट के कदम। तुझे रोकने के लिए तो मेरी गन ही बहुत है। पल भर में ही रोबोट को खत्म कर दिया बांड ने। तभी वो चौंका। <laughs> ये तो मास्टरों के हंसने की आवाज़ है। कहीं उसकी तबाही के सदमे ने उसे पागल तो नहीं कर दिया। पीछे घूमा बांड और एक बार फिर तुझसे शिकस्त खाकर जा रहा हूँ मैं, लेकिन फिर वापस आऊँगा और उस बार तू बचेगा नहीं मुझसे। ओह, ये तो भाग रहा है। इसे सिर्फ सुपर कार से ही रोका जा सकता है, लेकिन सुपर कार इस समय उसे रोकने से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण काम में व्यस्त है। बांड चीख पड़ा हलक फाड़कर। आज तो तुझे भागने का मौका मिल गया शैतान मास्टरों, लेकिन फिर कभी तू मेरे सामने आया तो बचेगा नहीं, क्योंकि अगर तू शैतान है तो मैं भी शैतानों का नाना crookbaand हूँ। जल्दी सुपर कार ने सभी रोबोटों को खत्म कर डाला बड़ाक, और फिर मास्टरों के उस अड्डे को पूरी तरह तहस नहस करके सभी वापस चल दिए। वापस आकर देखा बापू, बांड the great और सुपर कार का कमाल, मास्टरों जैसे खतरनाक अपराधी के धज्जियां उड़ाकर रख दी। अब तो शाबाशी दो अपने वीर पुत्र को। सारे मकान का कबाड़ा करवा डाला। शाबाशी तो तुम्हें बाद में दूंगा, पहले तुम्हें अच्छे खासे घर को कबाड़ा खाने में बदलने की सजा तो दे दूं।
अरे बापू का पारा फिर गर्म, अब फिर सुपर कार पर बैठकर भागना। अरे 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 रुक रुक जा कमबख्त होल डोल, कहाँ ले जा रहा है सुपर कार को? रुकने का टाइम नहीं है मास्टर, क्योंकि अगर रुक गया तो आपके बापू कबाड़ा कर देंगे मेरा। कभी कभी मास्टर की पिटाई देखने का मज़ा मुझे भी आता है। सुपर कार तो गई, अब देखता हूँ कैसे बचेगा तुम मेरे हाथ से। <laughs> भाग बेटा बांड। कुछ ही पलों बाद जाने कहाँ चला गया कमबख्त, लेकिन आज वो मुझे जहाँ भी मिल गया छोड़ूंगा नहीं। मैं यहाँ हूँ, लेकिन आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि आप बापू को मेरे यहाँ होने के बारे में मत बताना, वरना आप मेरा अगला करनामा नहीं पढ़ पाएंगे, क्योंकि मैं कोई करनामा करने के स्थान पर पट्टियों से लिपटा किसी अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में पड़ा रहूँगा। इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.